नमस्ते दोस्तों, सभी को राम राम। ये देखिए, आज मैं एक बहुत ही सुंदर सा बूटी सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ और ये डिज़ाइन आप छोटे बच्चों के sweater में भी बना सकते हैं और बड़े बच्चों के sweater में भी बना सकते हैं। इसमें फंदे चार चार के हिसाब से ले रखे हैं मैंने। फंदे इसमें साइड में रख सकते हैं अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से। अगर आपके पास कम ज़्यादा फंदे हो जाते हैं ना, तो एक फंदा दो फंदा इधर एक्स्ट्रा रख सकते हैं। इसी इसमें कोई बहुत ज़्यादा हिसाब किताब की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए कैसे बनेगा ये डिज़ाइन। देखिए डिज़ाइन शुरू करने के लिए मैंने थोड़े से फंदे डाले हैं और बॉर्डर बनाने के बाद जब आप शुरू करेंगे तो ये कोई भी कलर जो भी आपको लगाना है वो इस तरीके से इसमें जोड़ लेंगे और जोड़ने के बाद हम शुरू करेंगे। आप भी थोड़े से फंदे डाल के मेरे साथ साथ ट्राई कर सकते हैं, तो इस डिज़ाइन को बहुत अच्छे से आप फिर बना लेंगे। कोई भी डिज़ाइन अगर आपको सीखना होता है तो थोड़े से फंदे डाल के साथ साथ अगर हम बनाते हैं ना तो बहुत अच्छे से सीख जाते हैं। कई बार बिगनर होते हैं ना, वो इस तरीके से बोलते हैं कि हम ऐसे सीख लेते हैं जो साथ साथ वीडियो में देख के, फिर किसी भी प्रोजेक्ट पे आपको डालना है तो बहुत आसानी से वो डाल लेंगे। तो देखिए ये वाला जो फंदा है हमने उतार लिया और ये फंदा हम बनाएंगे। फिर हम ये वाला फंदा उतार लेंगे और धागा पीछे करेंगे, एक फंदा फिर उतार लेंगे, स्लिप कर लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा ऐसे उतार लेंगे और ये फंदा हम बनाएंगे। फिर हम एक फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, ये वाला फंदा उतार लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा हम ऐसे उतार के ये वाला फंदा बनाएंगे। तो इस तरीके से हमारा जो डिज़ाइन है वो तीन फंदे हो जाएंगे वाइट और एक फंदा हो जाएगा हमारा ग्रीन। ये वाला स्लिप कर लेंगे और ये फंदा जो है हम इस तरीके से उतार लेंगे। ऐसे जब हम डिज़ाइन को शुरू करेंगे तो इस तरीके से शुरू करेंगे। डिज़ाइन की देखिए दूसरी सिलाई दूसरी साइड से, दूसरी सिलाई में हमें ध्यान क्या रखना है कि जो हमारा लास्ट वाला फंदा है ना, ये ग्रीन कलर का, इसको ध्यान में रख के डिज़ाइन शुरू करना है। देखिए ये वाला जो फंदा है ना, तो ये वाला जो फंदा है इसको हम ग्रीन बनाएंगे और ये वाले फंदे हम वाइट बनाएंगे। इस तरीके से ये वाला जो फंदा है इसको हम स्लिप कर लेंगे और ये वाला फंदा भी स्लिप कर लेंगे। ये जो फंदा है हम ग्रीन बनाएंगे इस तरीके से और ये स्लिप करेंगे ग्रीन वाला, फिर इसके साथ वाला ऐसे बनाएंगे, फिर ये वाला स्लिप कर लेंगे हम और ये ग्रीन बनाएंगे और ये ग्रीन स्लिप कर लेंगे, फिर ये ग्रीन बनाएंगे और ये ग्रीन स्लिप कर लेंगे, ये वाइट वाला स्लिप कर लेंगे, फिर ये ग्रीन बनाएंगे, ये वाला ग्रीन स्लिप कर लेंगे और ये वाला ग्रीन बनाएंगे। तो अब हमारे इस सिलाई में तीन ग्रीन हो गए, एक वाइट। पहले वाली में हमारे तीन वाइट थे, एक ग्रीन। तो देखिए डिजाइन की अब ये तीसरी सिलाई, बहुत ही इजी तरीका है, आप इस तरीके से ट्राई करेंगे तो बना लेंगे आराम से। अब हमें ये डिज़ाइन देखिए कैसे बनाना है।
ये जो फंदा है, अब देखिए हमें ध्यान क्या रखना है, ये जो फंदा है अब हम इसको वाइट बनाएंगे और धागा पीछे करेंगे और ये जो वाइट दिख रहा है उल्टा फंदा, इसको स्लिप कर लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, इसको फिर हम वाइट बनाएंगे और इसको भी वाइट बना लेंगे जो दो बार हमने स्लिप किया है, पहली सिलाई में और उल्टी सिलाई में भी। फिर एक फंदा इसके साथ हम ये बना लेंगे। तो इस बार फिर हमारे तीन वाइट हो जाएंगे, एक ग्रीन। फिर धागा पीछे करके इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा आगे करके ये तीन फंदे हमें उल्टे बनाने हैं। फिर धागा पीछे करेंगे, ये बीच वाला फंदा जो उल्टा दिख रहा है ये स्लिप करेंगे और ये जो तीन फंदे हैं लास्ट वाले ये हम वाइट बना लेंगे। देखिए डिजाइन की तीन सिलाई हो गई हमारी कंप्लीट। अब डिजाइन की चौथी सिलाई देखिए, डिजाइन की जो चौथी सिलाई होगी ना फोर रो, वो पूरी हम इस तरीके से वाइट बना लेंगे। इसमें हम सारे फंदे बुन लेंगे। अब देखिए चार सिलाई का ये डिज़ाइन है, बहुत ही सुंदर बूटी सी बन के तैयार आती है और किसी भी प्रोजेक्ट में इसको आप बना सकते हैं। बहुत सुंदर लगने वाला डिज़ाइन है और जब ये आप आगे से आगे बनाएंगे तो ये इस तरीके से फिर नज़र आएगा। ऐसे कलर आप अपने हिसाब से लें और ऊन के हिसाब से सिलाई लें। ये ऊन डबल कर रखी है ना, तो इसमें मैंने सात नंबर की सिलाई ली है। आपकी ऊन जितनी मोटी है उस हिसाब से आप सिलाई लगा के ये बनाएं। और जैसे मैंने तो एक ही कलर लगाए हैं सारे, आप एक लाइन एक कलर की, दूसरी दूसरे कलर की, इस तरीके से भी आजकल बहुत फैशन है, अलग-अलग कलर की लाइनें लगा के तो डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। तो कैसा लगा डिज़ाइन और मेरा बताने का तरीका, तो आप कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना।